नमस्कार दोस्तों 28 जून 2024 का ये सर्कुलर है और इसको डाक विभाग की तरफ से पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के डायरेक्टरेट द्वारा इशू किया गया है। और ये पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के रिगार्डिंग ही है, पीएलआई के रिगार्डिंग जो ग्रामीण डाक जीवन बीमा होता है उसके रिगार्डिंग ये सर्कुलर है। सर्कुलर के माध्यम से क्या बताने की कोशिश की गई है वो हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको एक बात पता होनी चाहिए, PLI SBI NACH integration ये जनवरी 2024 में ऑल इंडिया में रोल आउट हो गया था। अब ये क्या है तो इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे कि ये क्या है, क्योंकि बहुत लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं है। तो स्टार्टिंग से देखते हैं दोस्तों इसमें क्या है। सब्जेक्ट में देखिए, implementation of national automated clearing house NACH for auto deduction of PLI RPLI premium directly from the bank account. मतलब जिसका भी पीएलआई है या फिर आरपीएलआई है, पब्लिक है, कस्टमर्स है, तो जो पीएलआई और आरपीएलआई का प्रीमियम है ये ऑटोमेटिक बैंक से ट्रांसफ़र हो जाएगा आपके पॉलिसी में। इसलिए एनएसीएच मतलब नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस ये रोल आउट किया गया था जनवरी 2024 में ही। और ये एनएसीएच क्या है, नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस, ये एनपीसीआई की एक सर्विस है जो सारे बैंकों को प्रोवाइड की जाती है ऑटो डेबिट या ऑटो क्रेडिट करने के संबंध में। तो इसी को बोलते हैं हम national automated clearing house, short form में इसको एनएसीएच बोला जाता है। तो ये पैन इंडिया में ऑलरेडी रोल आउट हो चुका है जनवरी 2024 में। इसके बावजूद इसके बारे में बहुत लोगों को जानकारी नहीं है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो आरपीएलआई या फिर पीएलआई का प्रीमियम है उसमें देरी होती है, फिर उसमें डिफॉल्ट लगता है, इससे पब्लिक को भी परेशानी होती है, आम जनता को। और इसके अलावा जो लैप्सेशन की कंडीशन है, जो PLI RPLI लैप्स होते हैं, ये भी भारी मात्रा में लैप्स होते हैं। तो हर साल रिन्यूअल बहुत ज़्यादा मात्रा में पीएलआई आरपीएलआई देखने को मिलता है। तो इससे क्या होगा, जब ऑटोमेटिक पैसा रिडक्ट होगा बैंक अकाउंट से तो लैप्स के भी चांसेस बहुत कम रहेंगे और जो डिफ़ॉल्ट फाइन लगता है ड्यू डेट बीत जाने के बाद, उससे भी निजात पाई जा सकेगी। तो एक एक करके देखते हैं इसमें क्या है, क्या इस सर्कुलर में बताया गया है, एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। फर्स्ट में तो आपको बताया मैंने कि जनवरी 2024 में ये ऑल इंडिया में रोल आउट हुआ था और वहीं से ये इंप्लीमेंट भी हो चुका था और बहुत सारे कस्टमर्स ने इसके लिए रजिस्टर भी करा रखा है। देखिए सेकंड पॉइंट में, this facility aims at providing ease of PLI RPLI customers by auto deducting premium directly from the policy holders bank account link to NACH platform. तो इस स्कीम के बारे में तो मैंने बताया आपको, ये डायरेक्ट बैंक से आपका पैसा डिडक्ट होगा और डायरेक्ट पीएलआई पॉलिसी में ये क्रेडिट हो जाएगा। तीसरे पॉइंट में देखिए, it also benefits the department as it reduces lapsation rate of PLI RPLI policies. तो डिपार्टमेंट को इसका बेनिफिट होगा, जो लैप्सेशन रेट है इसमें गिरावट आएगी, बहुत सारे पॉलिसी लैप्स हो जाते हैं इसी के चक्कर में। फोर्थ पॉइंट में देखिए, it is pertinent to highlight that so far only 1068 PLI RPLI customers have been registered for this facility. अभी देखिए जनवरी 2024 में ये लागू हुआ था, लेकिन अब तक मात्र सिर्फ एक हज़ार अड़सठ, मतलब एक हज़ार अप्रॉक्स आप मान के चलिए, वन थाउजेंड कस्टमर्स ही इसके लिए रजिस्टर्ड किए जा चुके हैं। मतलब वन थाउजेंड कस्टमर्स का ही अब तक ऑटो डेबिट हो रहा है और ऑल इंडिया में कितने सारे कस्टमर्स होंगे आप सोच सकते हैं, लेकिन मात्र वन थाउजेंड कस्टमर्स के पास इन्फॉर्मेशन पहुंची है और उन्होंने ये रजिस्टर्ड करा है। मतलब बहुत ही मिनिमम क्वांटिटी में आप देख सकते हैं, बहुत ही मिनिमम ये रेट है, एक हज़ार कस्टमर्स मात्र इसके लिए रजिस्टर्ड हुए हैं। और पांचवें नंबर में देखिए, notably some circles have not yet registered a single mandate in the system, whereas the Northeast Maharashtra and Chhattisgarh circles have registered over 200 mandates on the system till date. तो छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और नॉर्थ ईस्ट में इसके लिए कुछ कस्टमर्स को रजिस्टर्ड किया गया है, लेकिन बहुत सारे सर्किल्स में एक भी कस्टमर्स को इसके लिए रजिस्टर्ड नहीं किया गया है। तो इसलिए इसको दोबारा रिमाइंड किया जा रहा है इस सर्कुलर के माध्यम से कि आप रजिस्टर्ड करिए, कस्टमर्स को बताइए ताकि वो अपना अकाउंट लिंक करा सकें और जो लैप्सेशन की रेट है पॉलिसीज़ की, इसमें गिरावट आ सके। सिक्स में देखिए, number of users created for using the SBI portal for mandate processing across circles has been obtained and is provided in annexure two for kind reference. तो एसबीआई की जो टीम है वो भी सपोर्ट करने के लिए तैयार है सर्किल्स को, सीपीसी को, जो भी स्टाफ्स हैं, पोस्टल स्टाफ, उन सभी को इसके लिए मदद करने के लिए तैयार है। और इसके अलावा बैंगलोर जीपीओ में इसका नोडल ऑफिस बनाया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ। कोई भी प्रॉब्लम इसके रिगार्डिंग होती है तो आप डायरेक्ट बैंगलोर जीपीओ में कांटेक्ट कर सकते हो। जो भी स्टाफ होंगे वो करेंगे कांटेक्ट, जिनकी भी ड्यूटी होगी इसको रजिस्टर्ड कराने की, वो बैंगलोर जीपीओ से कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसका एसओपी भी बाईस एक और चार आठ चार को इशू हुआ था, उसमें से भी देखा जा सकता है। और कस्टमर्स को इसका क्या फ़ायदा होगा थोड़ा सा देख लेते हैं। Benefits to customers, no need to remember due date of payment, मतलब जो ड्यू डेट का पेमेंट है इसको याद रखने की भी आवश्यकता नहीं है, ऑटोमेटिकली पैसा डिडक्ट हो जाएगा आपके बैंक अकाउंट से। सेकंड में reduces the risk of late और डिफ़ॉल्ट, इसके बारे में तो हमने देखा, जो डिफ़ॉल्ट फी लगता है उसमें भी गिरावट आएगी। और provides hassle free automated procedure, आपको लाइन में लगने की आवश्यकता नहीं है, ऑटोमेटिक ये पेमेंट हो जाएगा, आपके पॉलिसी में क्रेडिट हो जाएगा। Removes need for repetitive manual payments, जो मैनुअल पेमेंट्स करने जाते हैं आप हर महीने या फिर मंथली या फिर क्वार्टरली, जैसा भी आपका पॉलिसी होगा, तो वहाँ पर रिपीटेटिव मैनुअल पेमेंट्स की आवश्यकता भी आपको नहीं पड़ेगी। Avoids physical visits to post office, post office में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और कैश हैंडलिंग भी आपको ज़रूरत नहीं है करने की। तो इतने सारे बेनिफिट्स हैं इसके, बेनिफिट्स टू कस्टमर्स में। और इसका प्रोसेस क्या है, बहुत लोगों को प्रोसेस नहीं पता है। तो देखिए, नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में आपको विजिट करना है, वहाँ पर एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आपको भरना है और फॉर्म में आपको, उस फॉर्म में आपको डेट बताना है कि किस डेट में आप पेमेंट चाहते हो, ड्यू डेट आपकी क्या है, वो डेट आप सिलेक्ट करेंगे और फिर आपका फॉर्म वेरीफाई होगा और उसके बाद आप इसको सबमिट कर देंगे, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रीमियम से आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं है, आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिकली ये क्रेडिट हो जाएगा आपके पॉलिसी में। तो दोस्तों, इसके बारे में बहुत लोगों को जानकारी नहीं है, इसलिए अभी तक मात्र एक हज़ार कस्टमर्स ही इसके लिए रजिस्टर्ड किए जा चुके हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।